नमस्कार में कमल श्रीमाली आपका स्वागत अभिनंदन मेरे इस चैनल खेल ग्रहों का मैं आज हम बात करें रासिफल 2019 अगस्त मां के लिए तो अगस्त मां में सिंग रासी के जातकों के लिए सूरिय रासी से 12th आउस में है साथ ही साथ बुद्ध की बात करें बुद्ध 11th सेकंड आउस के स्वामी होकर के कुंडली में 12th आउस में है मंगल नेगटिव होकर के नीच रासी के स्वामी होकर के आतात भाग्य और सुक दोनों का स्वामी होकर के मंगल भी कुंडली में नेगटिव है सर्फ शुकर बहुत अच्छी पोजिशन पे है कि कुंडली में 10th house का स्वामी होकर के और थर्ड house का स्वामी होकर के शुकर जरूर बहुत अच्छी पोजिशन पे है राहू बहुत पोजिशन पे है ब्रसपती को भी नेगेटिव नहीं बोच सकते और शनी है वो कुणली में रासी से फिट house में बैट करके financially worries देगा, financially crunch देगा, financially संतुष्टी नहीं देगा तो सबसे पहले धन और संपत्ती की बात, अतात income और ठीक उसके साथ savings तो 11th house gain का है, 11th house का स्वामी कुणली में बुद्धे, second house धन और संपत्ती का संचे का है उसका स्वामी भी कुणली में बुद्धे, और सनी की दोनों ही बावपर दस्ती है और सनी स्वाहम कुणली में पंचम इस्तान में है, सब्तमिस्तान का स्वामी होकर की तो सब्तमिस्तान के लिए तो ये इस्तिती, योग करक इस्तिती हो जाती है क्योंकि सब्तों मिस्तान व्यापार का है सब्तों मिस्तान गरस्चुक का भी है तो वह वहाँ से 11 आउस में सनी है और इसकी 30 दस्ती 70 आउस पर है सनी की 30 दस्ती कभी खराब नहीं मानी जाती है ठीक एक आम धारना है कि सनी जाँ जाँ देखते हैं वहाँ बरबाद कर देते हैं, लेकिन सनी से अच्छा गरे, सनी से प्रैक्टिकल गरे, सनी से न्याय प्रिये गरे, कोई दूसरा नहीं मिल सकता है। सने जब पुजिटिविटेट सतनी सथ गांपर लिजाए इडि ड़ósरण यौ IL है गए पसुनेड़ी यो ड़ी इसी प्रदाल मों बना अविता देख लीज़ें नेशलेता की का अुंकि ये था? जो जो भी सनी प्रदान व्यक्ति है उनकी हाइट पसनल्टी हमेशा आपको अच्छी और बैटर ही मिलेगी नेगेटिव नहीं मिलेगी आपने सनी को काला रंग मान लिया आपने सनी को बहुत ज़्यादा बसूरत मान लिया जो की गलत धाड़ना है और आज के युग में सनी सिर्फ ज़्यादा ते डराने के काम आ रहा है जो भी कोई भी जोति सीखेगा वो सबसे बहुत सनी से पैसा कमाने का काम करता है और अल्टिमेटली सनी आपको जो कुछ भी आप सनी के साथ में खराब करेंगे उनका नाम बदनाम करेंगे वो आपको वापस उसकी सजा जरूर देगा और आपने एक्जामपल के रुप में देखा हुआ है कि आज के स्थिति में क्या जो सनी का नाम ले रहे थे वो आज स्थिति में कैसी स्थिति में है या उनके साथ में क्या हुआ है एक और चीज है बहुत ध्यान देने की इस्तिती में है जिन जिन लोगों का नाम राम है अथा राम सब्द उनके नाम में सामिल है तो आज की तारीक में उनके साथ में क्या हुआ है या आप स्वेम देख लिजिए आपने example के तोर पर आपको खुद को पता चल जाएगा कि जो जो नाम राम थे चाहे वो आशा राम नाम है राम रहीम नाम है चाहे कोई और अर्याना के करपा राम जी माराज हुए है आप उनको देख लिजे और भी example आप ढूंड लिजे कि जो कुछ भी भगवान के नाम के साथ में होकर के खराब करेंगे अपना आप उनके साथ में समस्याइं खड़ी होगी ही होगी और इसलिए इस्वरिय सत्ता का importance हमेशा हर यूग में रहता है और रहेगा हम बात कर रहे हैं रासिबल की तो धन और संपत्ति की जहां तक बात है उस और आपको संतुष्टी नहीं मिल पाएगी चाहे सनी की जस्ति के कारण बोल दीजे और या आप कुणली में बुद के कारण बोल दीजे कि बुद दो ऐसे भाव का स्वामी है जो की financial related है लेकिन वो कुणली में 12th house में 12th house को expenses बोलते हैं तो पैसा ज़्यादा खर्च हो जाएगा पैसा घूमने फिड़ने पर खर्च हो सकता है पैसा खर्च आपका हो सकता है ठीक है सहज सपाटे के लिए आपकी लाइफ में facilities को लेकर के आप लाइफ में दिखावा करना चाते हैं नई गाड़ी खरीदना चाते हैं घर में रंग रोगन कराना चाते हैं साथ सज्जा करना चाते हैं इंटिरेर कराना चाते हैं पैसा आपका खर्च होगा क्योंकि शुकर कुणली में 12 आउस में है जो की better माना जाता है क्योंकि ultimately वो सुख सुविदाय देता है आपको pleasure mood देता है आप जब भी बाहर गुमने जाते हैं तो खुश होने के लिए जाते हैं तो शुकर उसका कारक है लेकिन साथ में मंगल कुणली में भागी का स्वामी भी है और कुणली में सुख का स्वामी भी है और मंगल कुणली में negative इस्तान में चल रहे हैं अभी temporary 24 सितंबर 2019 तक तो वहां तक आपने जो भी गुमने फिलने भी जाते हैं घर का कुछ काम कराते हैं तब भी मैं आपको साफदान रने की सलाह दूंगा कि जो भी ठेकेदार से आप काम कराते हैं जो भी contractor से काम कराते हैं जिसको भी आप को इनको deal करते हैं आप उस deal को लिखत में ले लिजिए और उसके साथ में time frame जोड दीजिए तो आप कम से कम safe side में रहेंगे नहीं तो आपके साथ में कुछ ने कुछ समस्याएं भी आ जाएगी और आपका काम भ बात करते हैं घर में सुक्षूदाओं की या गरेलू जीवन की गरेलू जीवन का स्वामी आपकी कुणली में मंगल है और मंगल इस समय नेगिटिव चल रहे हैं जैसा कि मैंने बताया है कि घर में या जो भी काम करवाना चाते हैं घर के अंजर इंटीर से लेटेट काम कर रहे हैं या हो सकता है घर में कोई बीमार है उस और से भी परेशान हो सकते हैं घर में कोई नया काम करवा रहे हैं उससे भी आप परेशान हो सकते हैं तो ये समय परेशानी का है और परेशानी टेंपरेरी है फिर मैं बोलता हूं कि जोती संभावना का विज्यान है और संभ पुन हो सकता है हो सकता है माताजी का स्वास्ति ठीक ना रहे हो सकता है बच्चों के स्वास्ति को ले करके आपको दोड़बाग करनी पड़े डॉक्टरों के चकर काटने पड़े हो सकता है उस उस अंदर में आपका पैसा ज्यादा खर्च हो जाए तो पैसा कमाते ही इसलिए बच्चों के लिए माबाब के लिए और जहां तक पैसे की बात है मैं आपको विश्वास दिला सकता हूं कि थोड़ा सा सरफ धहरे कर दीजे financially आपकी life बहुत अच्छी होने वाले financially आपका time period बहुत improvement पे जाने वाला है सरफ आपने इस दिपावली तक कवेट करना है क्योंकि दिपावली के आसपास 11 अगस्त को मंगल सुरी 11 अगस्त से ब्रसपती मारगी हो जाएगा 18 सितंबर से शनी मारगी हो जाएगा पांच नवंबर को ब्रसपती अगली रासी मता धनूरासी में चले जाएंगे और 24 जनवरी 2020 को शनी अगली रासी में चले जाएंगे तो ये दोनों इस्तियां आपके लिए बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है अब बात कते हैं एजुकिशन की तो एजुकिशन का स्वामी आपके कुल्णे ब्रसपती है एक तिरिकौन का अधिपती खेंद्र में जाना सबसे ज़्यादा अच्छा है सबसे ज़्यादा योग करक स्थिति है और उसी ब्रसपती की जरस्ती भी आपकी कुल्णे में क्यारे राहूस पर भी है आपके 12 देते हैं और राव का मतलब प्लानिंग है राव का मतलब जो स्ट्रेजी बना रहा है जो प्लानिंग बना रहा है जो आप योजदें बना रहा है वो आपकी सही होगी और वो आपको सक्सेस देगी इसलिए निश्चिन तो करके जो कुछ भी आप करना चाहते हैं वो आपको करना चाहिए तो education में time period आपका ठीक है जो कुछ भी यदी exam देना चाहते हैं कोई competition के exam में कोई interview है उसमें भी सनी आपकी साहता करेगा उसमें भी सनी आपको support करेगा लेकिन जान तक financially situation में है रासी से 5th आयवा सनी financially संतुष्ट नहीं करता है financially worries दे देता है जो भी resources जो अब income होते हैं वो week होते चले जाते हैं और इसे अव्यक्ति चिंतित हो जाता है और यह चिंता आपकी temporary है इसलिए ज़्यादा परेशान होने की जह उतनी है क्यों maximum time आप निकाल चुके हो 26 January 2017 से 20 June 2017 26 October 2017 से 24 January 2020 24 January 2020 आने में अब लगबग 5 मिनों का ही समय है इसलिए आप ये जो negativity है या जो चिंता है उस चिंताओं को समिट लीजे क्योंकि चिंताओं आपकी बहुत जल्दी दूर होने वाली है अब बात करते हैं health की तो health में जरूर आपको careful रहना है क्योंकि कुंडली में six house का स्वामी वो शनी है सनी अपने से 12 house में है अपने से 12 बाव में बैटा हुआ है और सनी का मतलब हड़ियों में चोड से है शनी का मतलब hormones की problems है सनी का मतलब anxiety से related है कोई कोई ची जलने फिटने से ठीक आप बोल सकते हैं उससे समस्याइं आपकी हो सकती है और सबसे ज़्यादा जो भी आपके घर में वरद है उनको ज़्यादा carefully आपने handle करना चाहिए ज़्यादा देखबल करनी चाहिए क्योंकि उनको घुटनों की तकलिफ उनको पाउं की तकलिफ या कोई चोड से बातरों में गिर जाने से सीडियों से फिसल जाने से समस्याइं आ सकती है क्योंकि सनी कोई भी समस्याइं जब देता है तो कोई दुरगटना के साथ में चोड के साथ में हड़ियों की प्रॉब्लम के साथ में देगा इसलिए ये जरूर आपने ध्यान रखना है हेल्थ के पॉइंट अब बात करते हैं सेवंत आउस का मतलब दमपति सुख ग्रस सुख व्यक्ति जवान होने के बाद में उसको दो चीजों की जोत होती है एक उसको जिन्द की पर चलने वाला जीवन साथी चाहिए और जिन्द की पर चलने वाली कोई आमद नहीं चाहिए कोई कोई काम दंदा चाहिए तो सेवंत आउस का अधिपति कुणली में शनी है और अपने से इलेवंत आउस में सनी है उसकी तीसी जस्ती कुर्ली में सेवंता उस पर है तो ऐसी इस्तिति में आप जो भी काम करना चाते हैं जो भी व्यापार करना चाते हैं उसमें भी आपको सपोर्ट हासिल होगा और आपका जीवन साथी भी आपको सपोर्ट करेगा लेकिन मंगल की जस्ती सेवंत आउस पर है इसलिए अपने जीवन साथी को कोई भी ठीकी बात बोलने से बचना है ऐसा व्यवार करना है ताकि आप जो समझाना चाते हैं वो समझा भी पाएं और उसका असर भी प्रैक्टिकली सीरिसली हो इसलिए आपने वो सोच समझ कर क्योंकि मंगल जाम पर भी अपना असर डालेगा वहाँ पर ब्लास्टिंग देगा वहाँ पर कुरोद और आवैस देगा तो ब्लास्ट जिसको बोलते हैं जब कोई पटा का फोटेगा तो वहाँ पर सिरफ अजब धमाका ही होगा सांती तो आदिपती शुक्र है शुक्र इस समय बहुत अच्छी पोजिशन पर है सोला अगस्त के बाद में शुक्र भी आगे बदल करके आता सिंग रासी में चले जाएंगे तब शुक्र से लेटेड जो मैं ये अच्छाईयां बोल रहा हूं जो मैं पॉस्टिविटी बोल रहा हू इसलिए पॉस्टिविटी आपके साथ में कंटीनू होगी चलती रहेगी तो सपोर्ट आपको हांसील होगा चाय वो आपके सरकल का हो चाय छोटे भाई बैनों का हो वो सपोर्ट आपको कंटीनू मिलता रहेगा शुक्र से लेटेड अथात जो कुछ भी लोग इलेक्रोनिक से लेटेट काम करते हैं, हेंडिक्राफ्ट का काम करते हैं, एंटिक का काम करते हैं, जैंसें ज्वैलरी का काम करते हैं, उन लोगों को ये 16 अगस तक बहुत अच्छा फाइदा होने के योग हैं, तो अगर उनको बिग डील करनी हैं, बेटर डील करनी हैं, ये सही समय है, सही चनमा धेख करके आपको उस पर हावी होना चाहिए उस डील को क्रैक करना चाहिए साथ ही साथ जो आपकी रासी है उस रासी का दिपती सूर्य है सूर्य भी 17 अगस्त 2019 को अपनी रासी मा जाएगा तो जो लोग भी जो भी ब्यूर्योक्रेट्स हैं चाहिए वो पूरी गवर्मेंट को कंट्रोल करने वाले लोग हैं आयस ओपिसर्स हैं या जो लोग भी प्रसासनिक अधिकारी सिविल सर्विसेज वाले हैं उन लोगों के लिए बहुत बैटर टाइम पिरिट स्टार्ड होग रहेगा जो भी वो एक्जाम देना चाहते हैं जो भी वो टाइम पिरिट लेकर के कोई अधिमेशन के लिए ट्राई कर रहे हैं उन में उनको सक्सस मिलेगी अब बात करते हैं आखिर में ट्रेवलिंग की शुकर रासी से ट्वेल्ट आउस चल रहे हैं इसले पैसा खर्च कर करने वाला है उसका फाइदा लेने में ही बलाई है क्योंकि ऐसे ही पैसा खर्च करने की जगे एक अच्छी मेमोरी बना लेना ज्यादा बैटर है क्योंकि यादे जिंद की भर आपका साहरा बनती है आप पैसा इकटे करते जाएए अपने बच्चों के लिए अपने बनाने का यह टाइम पिरिड है पैसा तो जो खर्च होगा वह वापिस आने वाला है जैसा मैंने आपको बता है कि बहुत जल्द आपके आरतिक इस्तिति और ज्यादा बैटर होने वाली है जो चिंता है वो भी जाने वाली है इसलिए निश्चिंद होकर कि गोमने फिरने ज जा सकते हैं और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं जितना भी पैसा खर्च होगा बहुत जल्दी वो पैसा आपके पास में आ जाएगा तो ये था अगस्त 2019 का मासिक रासिवल आपने जोतिस को एक प्लानिंग के तोर पर एक गंभी रिता के साथ में लेकिन अंद सकती है जब हो सकती है साफदान रहने में क्या बुराई है सब कुछ जोतिस जो बोलता है वो ही 100% सही होगा ये अंद विश्वास के बिना जोतिस को प्लानिंग के तोर पर प्रैक्टिकल हो करके अपनाएंगे तो आपको कभी भी निराशा नहीं होगी कभी भी हतासा नहीं होगी और कभी भी ऐसा नहीं लगेगा कि हमने वेश्टी कोई चीज़ को प्लान किया और हमने किसी चीज़ को फॉलो किया और उसके बाद में हमको सक्सेस नहीं मिली या निराशा लगी ऐसा नहीं होगा स्वस्त रहिए प्रसंद रहिए अपना आपने बच्चों का और जो आपके माता पिता हैं गर में व्रद हैं उनका बहुत ज़्यादा केर करना है बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है जो समय अभी चल रहा है जो कुछ भी आप effort कर रहे हैं इतनी मेनत कर रहे हैं वो मेनत कि पैसा बचा रहे हैं जो सोना चांदी आप इकटे कर रहे हैं वो सब किसके लिए अपनी संतान के लिए तो संतान के लिए सब रूपिया पैसा ही नहीं एन्वामेंट भी दे करके जाने की जिम्मेदारी आपकी है यदि आप इस धर्थी को सरफ आशोशन करके चले गए इसको दोहन करके चले गए और वापस इस धर्थी को रीचार्ज नहीं किया चाहे वो ग्रीन डी की रूप में चाहे साथ में वाटर हर्वेस्टिंग के रूप में तब आप क्या होगा हो सकता है आने वाली पीडी सरफ आपको कोसे कि जो हमारे पूर्वस थे वो धर्थी का इतना ज्यादा नुकसान करके चले गए कि आज की तारी में हमको अच्छी हवा के लिए पाने के लिए भी हमको ढूंडना पड़ रहा है परिशान होना पड़ रहा है इस्तिगल देखना पड़ रहा है ऐसा नहीं होना चाहिए और यह जिम्मेदारी आपकी है मेरी है हम सब की है जो आज की जनरेशन है अगर वो एफट नहीं करेगी तो नेक्स जनरेशन को सिक्सा कहां से मिलेगी और नेक्स जनरेशन को हमें जिंदा भी रखना है और अच्छे एट्मोस्पर भी देना यह जिम्मेदारी हमारी है तो जो भी यह प्रोग्राम देख रहे हैं उन सब से मे कि अज बानन दो और आकां जिलेशन है दिली में स्क्राइबे़ग जन Carmi आओेह Но अहींक समारी हैं कि विलेशन को सबस्ते हैं जिलेशन μου जे दो जसे में जिलेशन चामुझ को बंसे यहाद YouTube. प्रिख चाहता है झाल